आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चेनल सेलेक्शन मेंडोर पे आज सेट नमबर टू का डिसकेशन करेंगे पजल के टॉप 50 सेट्स की बात हमने करी थी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ये सेट्स नहीं आएंगे ये सेट्स डेली बेसिस पे आने की कोशिश करेंगे हम उनको लाने की कोशिश करेंगे लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि ड्यू टू सम रीजन्स नहीं ला पाते हैं लेकिन हाँ टोटल 50 सेट्स आपको जरूर मिलेंगे ठीक है अंकूर सर भी लेके आएंगे और मैं भी लेके आऊँगा चली कोशन नमबर बन पर यहां पर आते ह हैं यह diagram ही है जिसको हमें consider करते हुए काम करना है ठीक है रेकिन उसमें information कैसे है कि यहां पर 12 engineers बैठे हुए है ठीक है इन 12 engineers के नाम उसने या दिये हुए है ठीक है उसके साथ साथ में यहां पर वो इस तरीके से बैठे हुए in such a way that person left to entrance entrance कौन सी है यह entrance है इस entrance का left कौन सा है इस entrance का left यह है और इस entrance का right यह है ठीक है तो इस entrance की जो left में है that person left to the entrance sit facing east while the person right to the entrance sit facing west इसका मतलब left वाले जो लोग है इनका जो face होगा वो east की तरफ होगा मतलब इधर होगा ठीक है और जो right वाले हैं उनका face की तरफ होगा left की तरफ होगा मतलब west की तरफ होगा इधर होगा ठीक है चलिए इसके अलावा इन्हों ने बोला है कि Each person like different laptop हर person को अलग-अलग laptop पसंदे और laptop total है कितने चार इससे एक conclusion में निकाल सकता हूँ कि लोग 12, laptop 4 और row 3 तीन row में 4 laptop इसका मतलब हर row में ये 4 laptop का combination आना चीए ठीक है चलिए आगे और पढ़ लेटे not more than 3 person like same laptop बात क्लियर हो गई 3 से ज़्यादा लोग इसका मतलब 3 क्यों बोला क्योंकि हर row में 1 एक एक आएगा तो 3 से ज़्यादा बनी में सकता सेट all the information are not necessary in the order बदलब क्या है all the information कुझार भी नहीं है कि उसी order में हो ये ठीक है no two person in the block facing each other like same laptop ठीक है एक जैसे laptop कौन पसंद नहीं करेगा no two person in the block facing each other अच्छे ये एक block है total ऐसे कितने block है? 6 block है एक block में 2 लोग बैठ सकते हैं तो no two person in the block facing each other ये दो block जो एक दूसरे की तरफ देख रहे हैं उनमें same laptop नहीं बैठेगा ये बात हम कर चुके थे और no two person in the same row no two person in the same row ये पूरी row है उसमें भी same laptop पसंद नहीं करेगा इसका मतलब क्लियर हो गया कि चारो laptop हर laptop हर row के अंदर आएगा ठीक है? और वहाँ पे वो different होगा condition number one पे आते हैं condition number one पे यदि मैं आता हूँ तो उसमें कहाए कि B sit north west of U B north west में है किसके? UK चलिए ये हमारे पास में एक बात आगई तो इसको बनाएंगे कैसे? यदि मुझे इससे बनाना हुआ तो मैं बनाऊँगा कि B जो है वो UK north west में है मैं कुछ इस तरीके से बनाऊँगा ठीक है? तो ये इस तरीके से यह create किया जाएगा आगे देखो क्या कह रहा है and both of them sit left side of the corner corridor ये corridor है इस corridor का left कौन सा होगा? यहाँ पे ये दोनों बैठेंगे तो इनके बैठने का तरीका बहुत सारा हो सकता है एक हम यहाँ ले लेते हैं बाकी डाइग्राम में नीचे ले लेंगे अगर U यहाँ बैठा हुआ है ठीक है? तो U के north west में B बैठा हुआ है तो यहाँ भी बैठ सकता है B ठीक है? और एक डाइग्राम में यहीं इसके पास में ही बना लेता हूँ कि इस blocks को मैं इस तरीके से दिखा देता हूँ यह हमारे पास में block है इनके arrangement भी हम ले लेंगे ठीक है? यह तीन block यहाँ हो गए और यह तीन block मेरे पास में यहाँ हो गए मैं diagram साथ साथ लेके चलने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि हमें आगे उपर नीचे slide को ना करना पड़े चली एक diagram यह हो गए मेरे पास एक diagram यह हो गए कि U यहाँ बैठा हुआ है और B कहाँ चला जाए? यहाँ चला जाए ठीक है? और एक और diagram बना सकता हूँ यह बचे हुए तीन ब्लॉक हो गए और इस वाले केस के अंदर U यहाँ बैठेगा और B चला जाएगा यहाँ पर बात क्लियर हो गए तीनों केसे समझ में आ गए चली, आगे condition पे आते है B नाइधर लाइक डेल नॉन लाइक एच्प इसका मतलब यह हो गया कि B डेल और H पी पसंद नहीं करता तो वो क्या पसंद कर सकता है Sony पसंद कर सकता है या Asus पसंद कर सकता है यह दो पसंद कर सकता है आगे देखो C sit at two place east of G C, G, K two place east में बैठा है या C के right में इदर आजाएगा ठीक है अच्छा G के लिए बोल रहा है who लगा के कि G who like Asus laptop कौन सा पसंद है G को Asus पसंद है तो यहाँ पर मैं Asus लिख देता हूँ G के आगे AS करके next देखो Q neither work in block mark one or not block three one और three में Q काम नहीं करता इसका मतलब Q किस में काम करेगा तो यह definite सी बात हो गई कि Q second वाले में काम करेगा तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ Q second block में काम करेगा second block ठीक है Q second block में काम करेगा आगे देखो C sit immediate left of the one who like HP C उसके तुरंत बाय बैठा हुआ है जिसको HP पसंद है तो C एदी उसके तुरंत बाय बैठा हुआ है जिसको HP पसंद है तो बाया दाया क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे तो east और west चल रहा है तो उसका left और right ऊपर नीचे इस तरीके से जाएगा देख रहा होगा आपको अगर मैं इधर कोई देख रहा है तो उसका left और right ऊपर नीचे जाएगा तो यहाँ पर क्या बोला है C is immediate left of who like HP ठीक है उसके immediate left में बैठा है अब इसकी दो condition बन सकती है हमारे पास में कि C की दो condition क्या बन सकती है कि C immediate right HP के तब भी बैठ सकता है जब वो right वाली side में हो तो C उसके immediate left में बैठ जाएगा ठीक है यह कब है जब right corridor की बात करूँगा मैं ठीक है लेकिन यदि मैं left corridor की बात करूँगा तो C के immediate left यह हो जाएगा HP HP के immediate left C हो जाएगा जब मैं left corridor की बात करूँगा बात clear है क्योंकि यह इधर देख रहा है इस साइड़ में तो इसका ऊपर जाएगा और यह इधर देख रहा है तो इसका नीच आएगा ठीक है, edge किसी एक block में बैठा है, पहली बात तो यह, और उस block में से कोई सा एक edge है और कोई सा एक del है, यह बात clear है, yc वर्सा कुछ भी हो सकता है, इसका ultra भी हो सकता है, ठीक है, दौनों में से कुछ भी हो सकता है, edge इधर भी बैठ सकता है, लेकिन यह एक ही block में बैठा है, दोनों साथ में, the one who like Dale, sit second to the left of T, जिसको Dale पसंद है, वो second to the left, बेटा है किसके? T के यहां तक clear है, इसको मैं हम mention कर लेता हूँ कि जिसको T पसंद है, जिसको Dale पसंद है, क्या बुल रहा है वो, कि the one who like Dale sits second to the left of T, T का second to the left, अगर मैं बात करो, रहा हूँ, तो उसका second left, यह Dale हो जाएगा, यह Dale हो जाएगा, यह वाला विक्ति, ठीक है? तो यह कब होगा, second to the left में, जबकि आप कि इधर देख रहे हो, जबकि आप, जब the Dale, इस second to the left of T कब होगा, जब यह कहां देख रहे हैं, right corridor की बात कर रहा हूँ, और यहाँ T आएगा, बात क्लियर है यहाँ तक, चलिए, आगे चलते हैं B and the one who like SOS sit together, B और SOS साथ में बैठते हैं, तो यह वाला SOS हो गया B और SOS साथ में बैठते हैं, तो क्लियर होगी यहाँ तक बात, ठीक है Q's block is further down to C's block अच्छा देखो, यहाँ down का क्या मतलब है down का, क्योंकि यहाँ पर सब लोग same floor पर है, तो down और अपकी तो बात ही नहीं होती तो down का यहाँ पर क्या मतलब है कि entrance से आप कितना अंदर जा रहे हो that is called down, ठीक है, यह first, second, third तो अच second से कितना, entrance से कितना अंदर जा रहे हो, that is called down तो Q's block is further down to C's block इसका मतलब C's block यहाँ कहीं होगा और Q's block उपर होगा और अगर C यहाँ होता है, तो Q और उपर चला जाएगा down का मतलब अंदर की तरफ तो Q's block is further down to C's block तो Q का block C के block के अंदर की तरफ है but on the opposite side of the corridor लेकिन corridor के opposite side यहाँ तक बात clear हो गई तो देखो C के, अगर मैं बात करूँ C के respect में Q की, तो C के respect में Q अब मैं को C पकड़ना है, देखो यहाँ से C पकड़ो C और G का relation है, अगर मैं C को यहाँ बठाता हूँ, तो G यहाँ नहीं आ पाएगा लेकिन C को यहाँ बठाता हूँ, जो G यहाँ आ जाएगा ठीक है? अगर मैं C को यहाँ बठाता हूँ, ज यहाँ आ तो जाएगा और SOS भी उसके पास है, यह वाली condition बन भी जाएगी कोई दिक्कट नहीं है, लेकिन अगर मैं C को को यहां बैठाता हूँ तो यहां जी नहीं आ पाएगा और सी को यहां बैठाता हूँ तो यहां जी आ जाएगा ठीक है एक तो केस यह बन गया मेरे पार मैं सी को यहां बैठाता हूँ और जी अगर यहां बैठेगा तो यह एसूस हो जाएगा यह बात क्लियर हो गई ठीक है और Q जो है उसके further अंदर की तरफ है, कहाँ पे है further down है opposite side में, तो यहाँ कहीं भी आ सकता है तीनों में से, ठीक है, और एक यदि मैं C को यहाँ बैठाता हूँ, तो G मेरे पास में यहाँ आ जाएगा, जो B के पास मेला है, ठीक है, और उस case में अगर C यहाँ पे है, तो Q उप 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, case यही चलेगा, यह U होगा, यह SOS होगा, यह B होगा, ठीक है, अब यहाँ पे मेरे पास में, अगर C यहाँ पे वाली condition में ले चुका हूँ, लेकिन अगर मैं C यहाँ लेता हूँ, तो SOS यहाँ आ जाएगा, तो C यहाँ तो आएगा नहीं, अगर C यहा करता हूँ, तो यहाँ पे अगर मेरे पास में बात करता हूँ, तो B के बगल में SOS बैठा है, यह बात तो clear थी, मुझे लेकिन C यहाँ नहीं जा सकता है, क्योंकि इससे उपर क्यों नहीं बैठ पाएगा, और यदि मैं और बात करता हूँ, तो यहाँ पे अगर मैं आता आगे देखो, H sit exactly between M and the one who like SOS, M और SOS के बीच में कौन बैठा है, H बैठा है, तो SOS और M के बीच में, मैं H को बैठा देता हूँ, यहाँ पे, ठीक है, M और SOS के बीच में, यहाँ पे मैंने H को बैठा दिया, ठीक है, यह condition आगी मेरे पास, आगे चलो, condition पहले complete रटते है, SOS who sit, यहाँ गया, SOS who sit northwest to the D, इसका मतलब क्या हुआ, northwest to the D, इसका मतलब यह हुआ कि चौथा परसन यहाँ बैठा है, इदर, है न, और उसी के नीचे कही D है, तभी तो SOS को northwest करने देगा, यह, नेक साथ आएगा, ठीक है, तो वो यहाँ तो आ नहीं सकता, अगर मैं इसी इस वाले diagram की बात करूँ, ठीक है, नीचे वाले में भी नहीं आ सकता, तो यह वाला combination कहा जाएगा, M, H और SOS का combination चला जाएगा, यहाँ पे, और इससे एक बात आपको समझ में आ रही होगी, कि इस condition में फिर Q कहा बैठना पड़ेगा, यहाँ बैठना पड़ेगा, यहाँ अब यहाँ बात करें, तो यहाँ पे SOS आ नहीं सकता, इस वाले case में U के नहीं आ सकता, और इस वाले case में बैठाता हूँ, तो M और H अगर यहाँ आ जाते हैं आपके पास, तो यह SOS हो जाएगा, और उस case में C इन दोनों में से कहीं भी नहीं आ पाएग, क्योंकि फिर G को नहीं बैठा पाएंगे, तो कौन सा case बचेगा केवल, यही case बचेगा कि C को यहाँ बैठाओ, यह SOS लिख करके इसको G बनाओ, और अब कहाँ चला जाएगा, क्यों यहाँ चला जाएगा, यह बात क्लियर हो गई, और इस वाले diagram की अगर मैं बात करता हूँ, तो इस वाले पड़ेगा, और इस condition के अंदर यदी में चेक करता हूँ, तो C उपर नहीं जा सकता, यहाँ नहीं आ सकता, क्योंकि दौनों पर हैं, और यहाँ पे भी इस वाले case में यहाँ बैठेगा, यहाँ SOS होगा, और उस case में Q को यहाँ जाना पड़ेगा, बात समझ में आ गई, त तो Q अगर second block में है, तो देखो Q की यह वाली condition भी गलत हो गई, Q की यह वाली condition भी गलत हो गई, यह already गलत था, केवल यह वाला बना है diagram, समझ में आ रही है बात, मतलब 4 diagram गलत हो चुक है, केवल 1 diagram बचा है, देखो, अब T की condition लेते हैं, T जो है, वो अगर right corridor में था, तो नी की बात करता हूँ, तो C अगर left corridor में, तो C left corridor में है नहीं, तो C कहाँ पे है, right corridor, और right corridor में C है, तो C के उपर क्या आ जाएगा, HP यह क्या है, HP, बात clear हो गई यहां तक, तो C का case मैंने solve कर लिया, ठीक है, और G का case solve हो गया, B, U के उपर की तरफ है, यह भी solve हो गया, यहां त बात समय में आ गई, अंदर की तरफ है, W, U के, और कहा है, तो W block is further down to use block, but opposite side of the corridor, opposite side में है, W, अंदर की तरफ है, लेकिन opposite side में है, तो मतलब इन चारों में से W कहीं भी आ सकता है, ठीक है, तो W के लिए यह चार condition है, यहां नहीं आएगा, आगे चलो, R who like sony, sit right side of the corridor, अच्छा, R को sony पसंद है और वो right side में है, तो देखो, R के लिए sony है, तो यहां तो आ नहीं सकता, तो R इन तीनों में से कहीं भी बैठ सकता है, यह जो तीन जगे हैं, यहां से कहीं भी आपके पास में R sony बैठ सकता है, ठीक है, आगे चलते हैं, आगे द उपर आएगा, क्योंकि U के opposite downside में है, ठीक है, तो क्या बुला है कि W is immediate right of the one who like Dale, मतलब W और Dale का column एक साथ आना चीए, या फिर W और Dale उपर नीचे होने चीए, तो W is immediate right कब बनेगा Dale के, जब Dale नीचे बैठा हो, क्योंकि right को operator की बात हो रही है, और W उपर हो, क्योंकि यह left, west की तरफ देख रहे है, तो उसका Dale का right का होगा उपर, तो W Dale का combination ऐसे बनेगा, अब वो W Dale का combination यहां भी बन सकता है, कि W यहां आजाए और Dale यहां आजाए, बात क्लियर है, अगर Dale नीचे आ जाता है यहां, तो T को फिर यहां आना पड़ेगा, बात समझ न, मैं लिख नहीं अगर Dale यहां आता है, W यहां आता है, तो T को यहां आना पड़ेगा, ठीक है, और अगर W यहां आता है और Dale यहां आता है, तो फिर T को यहां आना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि यह वाला place भर जाएगा, तो आगे चलते हैं, यह condition आगे clear होगी, W block is further down to L's block in the same corridor, अच्छा, W L से भी अंदर की तरफ है, W L से भी अंदर की तरफ है, ठीक है, L से भी अंदर की तरफ है, तो L इन दोनों में से खहीं पर भी आ सकता है, ठीक है, तो अभी भी कुछ clear नहीं है, T and the one who likes HP in the same block, T और HP वाले same block में, अच्छा, अब एक चीज समझ लो, कि T और HP वाले अगर same block में है, तो T को इन दोनों में से खहीं आना था, अगर T यहां आ जाता है, तो HP यहां आ जाएगा, लेकिन अगर T इधर आया, तो यह तो S हो चुका है, इसका मतलब T यहां नहीं आ पाएगा, क्योंकि T और HP साथ में है, तो S को ही T होना पड़ेगा, ताकि HP को खाली जगे मि दो बार नहीं आ सकता, इसलिए अब यह clear हो गया कि इसको W होना पड़ेगा, और इसको Del होना पड़ेगा, यहां तक बात clear हो गई सबको, यह W Del की condition भी clear हो गई हमारे पास में, clear है, और W से immediate right of the Del, यह भी हो गया हमारे पास में, ठीक है, आगे चलो, आगे देखो यहां पे क यह बोला था R, तो देखो R सोनी पसंद करता है, तो यहां इन दोनों में नहीं आ पाएगा, तो यह वाला ब्लॉग भी complete हो गया, हमारे पास R सोनी, अब के वाल L बचा है, इन दोनों इसको खहीं से भी आ सकता है, आगे देखो, R and H sit opposite side of the corridor, R और H जो है, वो opposite side of the corridor है, R और मेरे पास क्या हा रहा है, L आ रहा है, तो देखो, L की क्या condition आ रही है, वो ही हमें देखनी है, देखो, W's block is further down to the L's block in the same corridor, यह हम कर चुके हैं, यहां तक की कहानी सब को clear होगी मेरे इसाब से, अच्छा, आप 2 ही बचे है मेरे पास में, एक तो L बचा है, और एक क्या बचा of the D, मतलब यह वाली condition, M, H आ गया, Asus आ गया, Northwest कब होगा, जब यह D होगा, तभी तो Northwest होगा, इसका मतलब यह क्या हो गया, L, मतलब यह वाला diagram हमारा क्या हो गया, right हो गया, मेरे हिसाब से question आपको पूरी तरह समझ में आ गया होगा, कि वह तीन line important थी, इसके अंदर में mark कर देता हूँ, पहली line यह वाली, Q's block is further down, यह समझना जरूरी है, further down का मतलब entrance से आप अंदर की तरफ जा रहे हो, दूसरी वापिस यही line जो कि यह लिखी हुई है, W block is further down to the else block, यह सारी की सारी important थी, क्योंकि यह further down वाले से ही आपको confuse करने वाला था, W block is further down to the use block, तो यह तीन condition अगर आपने समझ ली, तो आप question को easily solve कर पाओगे, clear है यहां तक, चलिए question देख लेते हैं, फटाफट से इसके हैं, question number one पे यदि मैं आता हूँ, तो लिखा हुआ है, कि which of the following combination of a person like Dale, तो कौन सा combination है, जो Dale पसंद करता है, तो Dale एक तो C पसंद करता है, एक D पसंद करता है, अच्छा, यहां पे मेरे पास में अभी कुछ और रह गए हैं, बुझे ये भी तो cover करने हैं, क्योंकि इनको करे भी ना, तो मेरा question पूरा हो गई नी, तो जड़ा देख लो यहां पे, नीचे के जो 3 है, यह भर चुक है, तो चौथा कौन हो जाएगा, HP हो जाएगा, यहां हो जाएगा, तो यह क्या हो जाएगा, सोनी हो जाएगा, ठीक है, और सोनी के नीचे सोनी आ नहीं सकता, इसलिए H को सोनी होना पड़ेगा, और यहां पे क्या हो जाएगा, मेरे पास में डेल हो जाएगा, clear हो गया, यह बन गया पूरा, तो अब उसने क्या पूछा है, डेल तो L के respect में यू जो है जो Southwest में बैठा है कहां बैठा हुआ है? Southwest में बैठा हुआ है या फिर ये देखो ये रहा Southwest में बैठा हुआ है Which of the following laptop does L like? L को कौन सा laptop पसंद है तो देखो L को HP का laptop पसंद है मेरे इसाब से easy है आप कर पाएंगे ठीक है? Which of the following is not true ये भी आप उसमें से देख देखके easily कर पाओगे तो question यहाँ पर इतना important नहीं होते है क्योंकि question easy हो जाते है जब puzzle tough होती है तो और अगर puzzle easy होती है तो वो question tough कर देते है तो आज के लिए इतना ही thank you so much next set के लिए हम फिर से मिलेंगे जब तक के लिए thank you so much